साथियों नमस्कार। हमारी पिछली वीडियो पर काफ़ी साथियों के कमेंट्स आए थे कि जिस बोरवेल पर सोलर का कनेक्शन किसी ने ले रखा है और अगर वह व्यक्ति उसी बोरवेल पर बिजली का कनेक्शन लेना चाहता है तो क्या उसे कनेक्शन मिलेगा, और इस बारे में निगम की तरफ से कोई सूचना, कोई नोटिफिकेशन जारी किया गया है या नहीं किया गया है। तो आज हम इसी विषय पर आपसे चर्चा करेंगे कि जिस किसान ने अपने बोरवेल पर सोलर का कनेक्शन ले रखा है और वह अभी बिजली का कनेक्शन भी उसी बोरवेल पर लेना चाहता है तो उसके लिए निगम में फ़िलहाल क्या नियम है, उसे कनेक्शन दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा। तो साथियों, इस विषय में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। हमारे साथ अंत तक वीडियो में बने रहिए और बिना स्किप किए किए वीडियो को पूरा देखिए। एक बार फिर स्वागत है आपका अपने YouTube channel DHBVN updates में। और आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन करके रखें ताकि आपको ऐसे ही बिजली विभाग से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट्स, महत्वपूर्ण जानकारियाँ लगातार सही समय पर मिलते रहें और आप उसका फ़ायदा समय-समय पर उठाते रहें। तो चलते हैं आज के विषय पर। तो साथियों, सबसे पहले आपको बता दें कि लेटेस्ट निगम ने इस विषय पर कोई अपडेट या कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। जो पहले की स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन है वही इस विषय पर लागू रहेगी, यानी कि एग्जिस्टिंग सोलर कनेक्शन जिस ट्यूबवेल पर है उसके लिए 2021 में निगम ने डी इकतीस दो हज़ार इक्कीस सर्कुलर जारी किया था, उसी की टर्म्स एंड कंडीशन अभी लागू रहेंगी। तो चलिए चर्चा करते हैं डी इक्कीस सॉरी डी इकतीस दो हज़ार इक्कीस का जो सर्कुलर है वह क्या कहता है। पॉइंट वाइज देखिए, जैसा कि ये सर्कुलर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसका विषय है जिस बोरवेल पर सोलर का ऑफ ग्रिड कनेक्शन लगा हुआ है उस बोरवेल पर बिजली का कनेक्शन नहीं देने के संबंध में। तो जैसा कि इसके विषय से ही स्पष्ट है कि जिस व्यक्ति ने अपने बोरवेल पर सोलर का कनेक्शन लगाया हुआ है उसे बिजली का कनेक्शन नहीं दिया जाएगा। क्यों नहीं दिया जाएगा, उसके लिए क्या टर्म एंड कंडीशन है वो आगे हम पॉइंट्स वाइज पढ़ेंगे। तो देखिए, इसमें बताया गया है कि जैसा कि आप जानते हैं, हरियाणा के हरेडा डिपार्टमेंट व एनआरई डिपार्टमेंट मिलकर किसानों को भारी सब्सिडी देकर ट्यूबवेल के सोलर कनेक्शन प्रदान कर रहे हैं और अभी निगम यानी कि बिजली बोर्ड भी ट्यूबवेल के कनेक्शन जारी करने जा रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है हरेडा और DHBVN डिपार्टमेंट, इन दोनों डिपार्टमेंट्स के द्वारा नए ट्यूबवेल कनेक्शन के आवेदनों की जानकारी आपस में साझा न करने की वजह से यह मुमकिन है कि किसान सब्सिडी रेट पर सोलर का कनेक्शन लेने के बाद विभाग से उसी ट्यूबवेल पर बिजली का कनेक्शन भी लेना चाहता हो।
इसलिए यह तय किया जाता है कि यदि आवेदक ने अपने बोरवेल पर पहले से ऑफ ग्रिड सोलर का कनेक्शन ले रखा है तो उसे उसी ट्यूबवेल पर बिजली का कनेक्शन नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि कुछ आवेदकों ने सोलर व बिजली दोनों के कनेक्शन अपने बोरवेल पर ले रखे हैं, उन्हें तुरंत प्रभाव से उनका बिजली का कनेक्शन काटने या हटाने के लिए नोटिस दिया जाए और उसके बाद जल्द से जल्द उस पर कार्यवाही की जाए। यह सूचना संबंधित अधिकारियों द्वारा सावधानी पूर्वक अनुपालना के लिए संज्ञान में लाई जाए। तो साथियों, यह थी आज की जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और वीडियो को लाइक करना न भूलें, क्योंकि हम बड़ी मेहनत से आपके लिए इस प्रकार के कंटेंट्स तैयार करते हैं, जानकारी आप लोगों तक पहुंचाते हैं। तो आप लोग इसके लिए लाइक व सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं। अगर आप सर्कुलर की कॉपी इसकी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें, हम आपको उपलब्ध करवा देंगे। इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे फिर मुलाकात होगी बिजली विभाग से जुड़ी एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ, एक नई महत्वपूर्ण अपडेट के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।